यूएई में इकतीस अक्टूबर तक का ही है समय, नहीं होगा एक्सटेंशन। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल uae khabar पर। खबर शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक अरब टाइम्स ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए। बता दें, डाउनलोड करने के लिए ज़्यादा माथा पच्ची करने की ज़रूरत नहीं है, बस जाना है प्ले स्टोर पर, सर्च करना है अरब टाइम्स ऐप, वहाँ पर आपको ऐप दिख जाएगा, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। सो फटाफट डाउनलोड करें। देखिए, आईसीपी ने एक घोषणा की है और ये घोषणा सोमवार को की है और उन्होंने बताया है कि 31 अक्टूबर को समाप्त होने वाला वीज़ा माफ़ी कार्यक्रम का एक्सटेंशन नहीं किया जाएगा। आईसीपी ने कहा कि निर्वासन होगा और नो एंट्री सूची में उल्लंघनकर्ताओं को शामिल करने के साथ उपायों को कड़ा किया जाएगा। एक नवंबर को माफ़ी कार्यक्रम के समाप्त होने तक तीन सप्ताह शेष है, यानी कि तीन सप्ताह ही बचे हैं। आवासीय क्षेत्रों और कंपनियों में गहन निरीक्षण अभियान चलाए जाएंगे जहां उल्लंघनकर्ता स्थित है। ये अभियान उल्लंघनकर्ताओं को पकड़ना और उन्हें निर्वासित करना जारी रखेंगे। उन्हें भविष्य में देश में प्रवेश करने से प्रतिबंधित व्यक्तियों की सूची में डाल दिया जाएगा। पहचान, राष्ट्रीयता, सीमा शुल्क और बंदरगाह सुरक्षा के लिए संघीय प्राधिकरण के निवास और विदेश मामलों के महानिदेशक मेजर जनरल सुल्तान अल नईमी ने कहा कि वह व्यक्तियों के लिए अपनी स्थितियों को समायोजित करने का सुनहरा और अंतिम अवसर है। उन्होंने कहा कि कोई नरमी नहीं बरती जाएगी और कोई अदालती कार्रवाई नहीं होगी। मेजर जनरल सुल्तान अल नईमी के अनुसार बहुत सारे मामले प्राप्त हुए हैं और इस अवधि के दौरान कई लोगों ने अपनी स्थिति को समायोजित किया है। अधिकारी उल्लंघनकर्ताओं के स्थानों की निगरानी कर रहे हैं और जुर्माना लगाएंगे और उन्हें देश से निर्वासित भी कर देंगे। जब तक कि जुर्माना का भुगतान नहीं हो जाता तब तक उनके यूएई में एंट्री करने की कोई संभावना नहीं है। उन्होंने उन लोगों से आग्रह किया है जो जिन्हें निकास परमिट प्राप्त हुआ है कि वे समय सीमा से पहले ही निकल जाए, क्योंकि कुछ लोग अभी भी नहीं निकले हैं। माफी कार्यक्रम के भीतर अपनी स्थिति को समायोजित करने वाले कुल लोगों की संख्या की घोषणा पूरी होने के बाद की जाएगी। विशेष परिस्थिति वाले कई व्यक्ति को एयरलाइनों द्वारा टिकट छूट, यहां तक कि मुफ्त टिकट के माध्यम से सहायता भी प्रदान की गई है। अगर सीधे शब्दों में बताएं तो बता दें कि हमने आपको बताया था कि दो महीने का माफ़ी कार्यक्रम चल रहा है, जिसमें अगर आपका वीज़ा से रिलेटेड फ़ाइन है, चाहे वो रेजिडेंस वीज़ा हो या विजिट वीज़ा हो, जिसके वजह से आप ओवर स्टे कर रहे हैं, आप पे फ़ाइन लगा है, तो ये भी जो वीज़ा माफ़ी कार्यक्रम चल रहा था इसके तहत आप माफ़ी ले सकते थे। इतना ही नहीं, माफ़ी भी मिलती आपको और आपको देश छोड़ने के लिए परमिट भी मिलता, जिसके बाद आप देश आसानी से छोड़ सकते थे और आप पर कोई प्रतिबंध भी नहीं लगाया जाता, आप आसानी से वापस भी लौट सकते थे। लेकिन जो लोग इस दो महीने के भीतर भी अवैध रूप से यूएई में रह रहे हैं और इस दो महीने के भीतर भी इस कार्यक्रम का लाभ नहीं उठाते हैं, वैसे लोगों पे अब सख्त कार्रवाई की जाएगी। एक नवंबर से उनके ऊपर निगरानी रखी जाएगी और उन्हें पकड़कर ज़बरदस्ती उन पर जुर्माना लगाया जाएगा और उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। और बता दें कि ये जो वीज़ा माफ़ी कार्यक्रम है वो 31 अक्टूबर को ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद इसके एक्सटेंशन की कोई भी संभावना नहीं है, यानी कि आपके पास मौका है 31 अक्टूबर तक, अगर आप अवैध रूप से रह रहे हैं तो 31 अक्टूबर तक अपना परमिट जारी करवा लें और यूएई छोड़ दें। और वैसे लोग जो जिन्हें परमिट जारी हो चुका है लेकिन फिर भी वो यूएई में रुके हैं, उन लोगों से भी दरख्वास्त की गई है कि कृपया यूएई छोड़ दें, नहीं तो उनके ऊपर भी कार्रवाई की जाएगी। पैसा बहाकर दुबई क्यों जाते हैं भारतीय, वजह जानकर खुद हो जाएंगे हैरान। देखिए, दुबई एक बेहद आलीशान और खूबसूरत शहर है। ये उन जगहों में शामिल है जहां जाने का सपना लगभग हर घुमक्कड़ को होता है। यहाँ की ऊंची इमारतें, नाइट लाइफ, शानदार शॉपिंग मॉल और तरह तरह के लजीज जायके इस जगह को खास बनाते हैं। इस जगह ज़्यादातर लोग परिवार के साथ जाना पसंद करते हैं। इस जगह पर बीच से लेकर डेजर्ट तक का एक्सपीरियंस ले सकते हैं। नेचर लवर हो या फिर एडवेंचर के शौकीन, हर किसी के लिए ये जगह अच्छी मानी जाती है। ये शहर दुनिया भर में अपनी अलग पहचान बना चुका है। संयुक्त अरब अमीरात का सबसे बड़ा शहर दुबई भारतीय लोगों की फेवरेट जगहों में से एक है। दुबई में हर साल भारत से लाखों की संख्या में लोग यहाँ घूमने या फिर काम करने की तलाश में जाते हैं। दुबई भारत के लोगों को इतना ज़्यादा पसंद क्यों आता है, इसके पीछे के कारणों के बारे में चलिए आज डिटेल में बताते हैं। देखिए, दुबई की नाइट लाइफ काफ़ी ज़्यादा जीवंत है। दुनिया भर से जाने माने सेलेब्स दुबई में कॉन्सर्ट के लिए आते हैं। यहाँ पर लग्जरी लाउंज और नाइट क्लब्स की भरमार है। दुबई के बीच क्लब्स भी फेमस है। दुबई में अगर आप काम कर रहे हो तो आपसे कमाई पर टैक्स के रूप में एक भी पैसा नहीं लिया जाता है। टैक्स फ्री इनकम होने की वजह से आप पूरी सैलरी अपने घर ले जा सकते हैं। दुबई के लिए वीज़ा प्राप्त करने का प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा आसान और फ्री होता है। घूमने से लेकर बिजनेस करने तक के लिए आपको सरलता से वीज़ा मिल जाता है। आप ऑनलाइन आवेदन भी कर सकते हैं। कंस्ट्रक्शन से लेकर IT department तक दुबई में भारतीय लोगों के लिए नौकरी के ढेर सारे मौके होते हैं। काम की संभावनाएं और पैसा दुबई से ज़्यादा है, ऐसे में भारतीय वहां काम करने के लिए भी काफ़ी जाते हैं। दुबई भारत से 2475 किलोमीटर दूर है। भारत से फ्लाइट के माध्यम से आप 3 से 4 घंटे में दुबई पहुंच जाते हैं। इतने पास होने के चलते भी भारतीय लोग दुबई में काम करने या अन्य कारणों से जाना वहां पर ज़्यादा पसंद करते हैं। सुरक्षा और स्थिरता के लिहाज से भी दुबई काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। यहाँ क्राइम रेट भी काफ़ी कम है और ऐसे में आप बिना डरे और चिंता मुक्त होकर दुबई से दुबई में यात्रा और फिर काम भी कर सकते हैं। दुबई एक अंतर्राष्ट्रीय डेस्टिनेशन है जहां घूमने का सबसे अच्छा समय नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च में होता है। ये पीक सीज़न है, इस दौरान थोड़ी भीड़ की उम्मीद आप कर सकते हैं। पीक सीज़न में दुबई का मौसम साफ नीला आसमान और हल्की ठंडी शामें होती है। अगर आप गर्मी में जाएंगे तो आप आउटडोर जितने भी एक्टिविटीज़ है उसमें हिस्सा नहीं ले पाएंगे, क्योंकि उस वक्त बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही होती है और बाहर निकलना बिल्कुल ना के बराबर हो जाता है। दुबई में पैदा होने वाले हर बच्चे को मिलेगा स्पेशल पासपोर्ट। देखिए, यूएई में अब बच्चों को स्पेशल पासपोर्ट मिलेगा। दरअसल ज्ञान एवं मानव विकास प्राधिकरण ने बुधवार को शिक्षा रणनीतिक 2033 के अनावरण के दौरान घोषणा की है कि दुबई में अब हर न्यू बॉर्न को एक शिक्षार्थी पासपोर्ट जारी किया जाएगा, ताकि उनकी शिक्षा यात्रा पर नज़र रखी जा सके और माता-पिता को अपने बच्चों की शिक्षा के बारे में सूचित निर्णय लेने में सहायता मिल सके। खलीज टाइम की एक रिपोर्ट के अनुसार इस पहल को दुबई स्वास्थ्य प्राधिकरण के साथ साझेदारी में लागू किया जाएगा। केएचडीए की महानिदेशक आयशा मीराना ने कहा कि लर्निंग पासपोर्ट का उद्देश्य हर बच्चे के शिक्षा के अधिकार को सुनिश्चित करना है। यह कंपलसरी स्कूल एज के बच्चों को रजिस्टर्ड करेगा और स्कूलों में उनके एडमिशन की निगरानी करेगा, जिससे यह सुनिश्चित होगा कि कोई भी बच्चा शिक्षा से वंचित न रह जाए। यह प्रणाली कंपलसरी स्कूल एज के उन बच्चों की भी पहचान करेगी जिन्होंने अभी तक एडमिशन नहीं कराया है, जिससे उनके शिक्षा को सुरक्षित करने के लिए तत्काल कार्रवाई भी की जा सकेगी। मिरान ने आगे बताया कि लर्निंग पासपोर्ट हर बच्चे के शिक्षा के अधिकार की गारंटी देने पर सेंटर्ड है। हम दुबई में सभी बच्चों का हिसाब रखना चाहते हैं ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि वे शैक्षिक प्रणाली का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि जब कोई बच्चा पैदा होता है तो उसे सिस्टम में शामिल कर लिया जाता है, जिससे हम उपलब्ध शैक्षिक चरणों को स्पष्ट रूप से समझ पाते हैं और स्थानीय नर्सरी के बारे में जानकारी भी प्रदान कर पाते हैं। मीरान ने बताया है कि प्रारंभिक बचपन केंद्रों में अमीराती बच्चों की नामांकन दर वैश्विक औसत से कम है, जो उनके विकास और शैक्षणिक सफलता को नकारात्मक रूप से प्रभावित करती है। उन्होंने जोर देकर कहा कि शोध से पता चलता है कि बच्चे के मस्तिष्क का 90% हिस्सा जन्म से 5 साल की आयु तक विकसित होता है, जिससे यह एक महत्वपूर्ण विकास अवधि बन जाती है जो उनके भविष्य के शैक्षणिक प्रदर्शन को प्रभावित करती है। इसके अतिरिक्त लर्निंग पासपोर्ट का उद्देश्य माता-पिता को उपलब्ध शैक्षिक विकल्पों के बारे में व्यापक जानकारी प्रदान करना है, जिससे वे अपने बच्चों की शिक्षा के बारे में सूचित विकल्प चुन सकें। तो ये थी तमाम जानकारी। बने रहिए ऐसी तमाम खबरों के लिए uae khabar पर।